मायावती के साथ साये की तरह इन दिनों उनके भतीजे आकाश आनंद नजर आ रहे हैं। गठबंधन के ऐलान से लेकर बसपा अध्यक्ष के जन्मदिन पर आकाश मायावती के साथ दिख रहे हैं। अखिलेश यादव मंगलवार को जब उनके घर जन्मदिन पर बधाई देने पहुँचे और उनके साथ बातचीत कर रहे थे, उस समय भी आकाश वहीं मौजूद थे। यही नहीं, जब तेजस्वी यादव मायावती से मिलने पहुँचे तब भी आकाश आनंद मायावती के साथ नजर आए। जब मायावती और अखिलेश महागठबंधन की साझा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, तब भी आकाश आनंद उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में प्रमुखता से मौजूद थे। आकाश आनंद को जिस तरह मायावती महत्व दे रही है, इससे ये संकेत साफ है कि आने वाले दिनों में आकाश को बड़ी भूमिका मिल सकती है। राजनीतिक जानकार ये मानते हैं कि आकाश को मायावती बीएसपी के युवा नेता के रूप में प्रोजेक्ट करना चाहती है। मायावती के भाई आनंद को इससे पहले पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बनाया गया था, लेकिन पार्टी के भीतर के विरोध तथा उन पर सीबीआई के मुकदमे के चलते उन्हें पद से हटा दिया गया। इसके बाद जयप्रकाश सिंह को पार्टी का राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बनाया गया, लेकिन जयप्रकाश के अपरिपक्वता के कारण उन्हें पार्टी से बाहर का रास्ता दिखाया गया। मायावती शायद ये चाहती है कि उनका कोई सगा पार्टी की कमान संभाले, शायद इसलिए आकाश को वो इतना महत्व दे रही है। वजह कोई भी हो, एक बात तो साफ है कि बीएसपी में पहली बार कोई युवा चेहरा पार्टी को लीड करेगा। बहुजन समाज पार्टी आकाश को एक्सेप्ट करती है या नहीं, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। Bureau report, AWAAZ INDIA TV.